Welcome guys S G C computer classes. So आज हम सीखने जा रहे हैं कैसे हम html में multiple फाइल्स चूज़ कर सकते हैं। तो first we open notepad, then syntax जो भी होता है मैं उसको टाइप करना जा रही हूँ। html, नेक्स्ट है आपका head, next body tag open किया हमने, सॉरी गाइस बॉडी टैग नहीं, देन आफ्टर इसके बाद हम सबसे पहले टाइटल टैग ओपन करेंगे क्योंकि हमारे टाइटल भी हमारा पड़ा होना चाहिए जो कि ज़रूरी है। टाइटल टैग में हमने लिख दिया, S, S G C classes, classes जैसे कि डाल दिया। और अब ध्यान से सुनिए, अगर हम html में कोई भी टैग ओपन करते हैं, अभी आप नोटिस करिएगा मेरा कोई भी टैग ओपन नहीं रहेगा, उस टैग को क्लोज करना मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट। तो जैसे मैं टाइटल टैग मेरा बन चुका है इसलिए मैं इस टैग को क्लोज करने जा रही हूँ। टाइटल <clears throat> हाँ वैसे मैं बता दूँ html में कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपने कैपिटल लेटर से भी बना दिया है तो नो इशू, बट आप कोशिश करिए कि स्मॉल लेटर में ही बनाइए। वो मुझे नेम डालना था इसलिए मैंने किया। देन टाइटल टैग हमने कर दिया है। अब हम हेड का ओपन, हेड का ओपन है हमारा, ये देखिए हेड टैग हमारा ओपन है। अब हम इसमें हेड टैग क्लोज करने जा रहे हैं। ये हमने हेड टैग क्लोज कर दिया है। नेक्स्ट हम लेते हैं बॉडी टैग ओपन किया हमने, जिसमें हमारा कंटेंट नीचे लिखा जाएगा। पी, पी टैग पैराग्राफ, हमने पैराग्राफ लिख लिया क्योंकि the, the user can select multiple files. अब देखिए पी टैग को भी हम क्लोज कर देंगे स्लैश लगा के। पी टैग हो गया हमारा। अभी हम बॉडी टैग को क्लोज नहीं करने वाले हैं गाइस। ओके, नेक्स्ट हमारा है जिस चीज़ के लिए अब हमारा मेन पर्पस है कि अब हम कौन सा टैग यूज़ करने जा रहे हैं। अब हम यूज़ करें इनपुट, ये हमारा attribute input type equals to double inverted comma open किया, फाइल लिखा, डबल इन्वर्टेड कॉमा क्लोज किया। देखिए ये अगर इन्वर्टेड कॉमा आप नहीं लगाते हो तो फिर आपका प्रॉब्लम create करेगा, ठीक है। multiple Multiple files. Multiple files लिखने की कोई नीड नहीं है। हमने इसको क्लोज़ कर दिया इस टैग को। देन आफ्टर अब हम बॉडी टैग क्लोज़ करेंगे। बॉडी टैग क्लोज़ किया। अब देखिए ऊपर ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये हेड टैग है, इसमें हेड टैग को क्लोज पहले से हो गया। देन आफ्टर हम html को क्लोज करने जा रहे हैं। हमने पूरा सिंटैक्स एक बना लिया, जैसा कि आपको दिख भी रहा है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हमारा वर्क है इस फाइल को सेव करना। जैसे कि हम फाइल में गए, सेव ऑप्शन पे गए। मैं आपको इसके साथ कुछ शॉर्टकट बताना चाहूँगी सेव करने के लिए, डायरेक्ट सेव करने के लिए। ये देखिए कंट्रोल एस है, आप इस कंट्रोल एस से भी क्लिक कर सकते हो। अब हम यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हम जहाँ भी अपनी फाइल को सेव करना चाहते हैं हम वहाँ पे सेव करने जा रहे हैं। तो हम अपनी फाइल को डेस्कटॉप पे सेव करना चाह रहे हैं तो चलिए डेस्कटॉप पे, या फिर म्यूज़िक पे सेव करना चाह रहे हैं तो म्यूज़िक पे चलिए सेव करते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा M U L T I P L E multiple dot S T M L. अब देखिए यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि हमने डॉट एच टी एम एल क्यों लगाया, क्योंकि हम एच टी एम एल की फ़ाइल बना रहे हैं तो हमारे लिए इसका एक्सटेंशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आप ऑल फाइल्स कर दीजिए, सेव कर दीजिए। ये हमारी फ़ाइल हो गई है सेव। देखिए ऊपर हमारा multiple लिख के भी आ रहा है, ठीक है, ये हमारा multiple लिख के आ रहा है। नेक्स्ट आपका है, अब हमने इस फाइल को सेव कर दिया है। देखिए आपका multiple लिख के भी आ रहा है। देन आफ्टर आप इसको क्लोज़ करेंगे। अब आप जाइए कंप्यूटर म्यूज़िक, हमने म्यूज़िक में किया था, हम कहीं और भी कर सकते थे बट हमने म्यूज़िक में एक्चुअली डेस्कटॉप पे काफ़ी फाइल्स पड़ी हुई हैं तो डिस्टर्बेंस होता है। इस पर देखिए डबल क्लिक करना है, देखिए यहाँ पे डबल क्लिक किया। अब हम चेक करते हैं अपनी फाइल्स को। जी ये देखिए हमारी फाइल बन गई। The user can select multiple files, choose files, no file chosen. तो अभी देखिए हम इस पर चूज़ फाइल्स पे क्लिक भी करते हैं हम हमने ये क्लिक किया और देखिए बहुत सी फाइल्स आ गई। तो जैसे कि अगर हम डॉक्यूमेंट में जाते हैं और डॉक्यूमेंट में गए हम या पिक्चर में गए हैं तो देखिए पिक्चर में सपोज दैट या डाउनलोड्स में गए हैं तो कोई भी आप डाउनलोड्स में आपने ये ले लिया, सिलेक्ट कर लिया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कैंसिल किया, अब आपका ये चीज़ रेडी हो गया है। सो गाइज इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ पूछिएगा। चलिए मैं आपको इसमें कुछ और नई चीज़ें बता देती हूँ। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। देखिए अभी जैसे हमने इस फाइल को बना लिया, अगर आपको इसका प्रोग्राम वापस से देखना है तो ये देखिए यहाँ पे view page source control U use करिएगा। शॉर्टकट कीजिए, ये देखिए हमारा लाइन रैप करके पेज ओपन है। हालांकि आप इसमें कुछ भी आप इसको कॉपी पेस्ट तो कर सकते हो बट आप इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते हो, ठीक है? बिकॉज़ ये हमारा नोट पैड नहीं है। नोट पैड पेज में जाने के लिए आपको वापस से इसको क्लोज़ करना पड़ेगा, इसको भी क्लोज़ करना पड़ेगा। फिर से यहाँ से आके आप इस पर ओपन विथ नोट पैड पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ से आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है? अभी देखिए जैसे कि हमने डबल इन्वर्टेड कॉमा हटाया, ठीक है? देखिए हमें फाइल प्रोग्राम बना लिया, ओके, बट उसमें और क्या हो रहा है हमें ये भी देखना होता है। कंट्रोल एस करिए, जब भी html फ़ाइल में कुछ भी चेंजेस करिए तो बिना कंट्रोल एस अगर आपने सेव नहीं किया, ठीक है, और आप सोचो आपकी फ़ाइल रन हो जाएगी तो इट्स नॉट पॉसिबल. अभी आप इस पर देखिए multiple पे क्लिक कीजिए, अभी देखिए मिस्टेक आ गया। देखिए क्यों? क्योंकि जो हमारा अब एट्रीब्यूट है multiple एट्रीब्यूट, वो हमारा रॉन्ग हो गया एक्चुअली, ठीक है। ये रॉन्ग वाला था, देखिए यहाँ से हमने हटाया था डबल इन्वर्टेड कॉमा, अभी हम डबल इन्वर्टेड कॉमा लगा देते हैं। अब वापस से अभी मैंने लगाया है, सेव नहीं किया, तो देखिए सेव नहीं किया इसलिए मैंने इस पर किया, देखिए कुछ भी नहीं हुआ चेंजेस। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमने सेव नहीं किया। अब देखिए मैं वापस से जाती हूँ, अब मैं यहीं पे आ गई हूँ, मैंने कंट्रोल एस कर दिया, सेव कर दिया, या फिर ये देखिए मैंने सेव कर दिया। अब वापस से आप जाइए और अभी देखिए रीलोड करिए, देखिए चूज़ फाइल, आप चूज़ फाइल पे जाइए, कोई भी फाइल ले लीजिए, ठीक है। तो ये रहा हमारा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि कोई भी वीडियोज़ आए, और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियोज़ आए तो आपको ईजिली उस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you so much.